हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे Kadaknath के बारे में। Kadaknath chicken, जिसे आप ब्लैक मासी भी या कई लोग kaali maansi भी कहते हैं। देखिए, जो मेनली ये आपको मिलेगा ना, ये आपको इंडिया में मिलेगा, Madhya Pradesh में, ठीक है। और चाइना में भी इसकी फार्मिंग की जाती है, इंडोनेशिया में भी की जाती है। अच्छा, अब Kadaknath इतना फेमस क्यों होता जा रहा है, ऐसे क्या बेनिफिट हैं इसके, इससे रिलेटेड क्या मिथ्स हैं, कुछ मिथ्स भी हैं जो लोगों में हैं। तो आइए पहले इसके बात कर लेते हैं हम बेनिफिट्स की। तो अगर बेनिफिट्स की मैं बात करूं तो प्रोटीन की अगर मैं बात करता हूं तो आपका जो ऑर्डिनरी चिकन होता है और जो Kadaknath, Kadaknath में 25% हायर प्रोटीन होता है। और कोलेस्ट्रॉल की बात करते हैं तो जो आपका नॉर्मल चिकन आता है, ब्रॉयलर चिकन, उसमें आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल रहता है 13 टू 25%, और आपका Kadaknath में कितना रहता है, 1% maximum. B one, B two, B six, B twelve, vitamin C, vitamin E, protein, fat, calcium, phosphorus, iron, सब कुछ है इसमें, इसीलिए ये इतना फेमस होता जा रहा है। medicinal properties क्या हैं इसकी? बिल्कुल है, कुछ ट्राइब्स हैं जो इसे यूज़ भी कर रही हैं ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को, क्रोनिक डिजीज़ को ठीक करने में। अब जैसे डॉक्टर्स होते हैं वो आपको देते हैं सिडेनाफिल सिट्रेट, वो किस लिए दिया जाता है? ताकि आपको ब्लड फ्लो, हार्ट रेट ये सब मेंटेन हो। मगर सेम चीज़, सेम पिगमेंट जिसे कहते हैं मेलानिन पिगमेंट, वो Kadaknath में होता है। और इसी मेलानिन पिगमेंट की वजह से Kadaknath का पूरा बॉडी ब्लैक होता है, आइज ब्लैक होता है, ब्लड भी ब्लैक होता है। अच्छा, उसके बाद एक मिथ भी आता है क्या इसके अंडे भी ब्लैक होते हैं? तो नहीं दोस्तों, जो Kadaknath होता है उसके अंडे होते हैं आपके ब्राउन कलर के, डार्क ब्राउन कलर के। इसके अंडों के भी काफ़ी बेनिफिट हैं। जैसे जो ओल्ड, ओल्ड एज पीपल हैं उनको हाई ब्लड प्रेशर रहता है, तो उन लोगों को इसके अंडे खाने चाहिए। अगर आपको सीवियर हेडेक है, इसके अंडे खाइए, आपको हेल्प करेगा। तो अगर मैं छोटा सा समराइज़ कर दूं तो प्रोटीन इसमें ज़्यादा है, फैट इसमें कम है, सभी विटामिन है लगभग। इसमें एक और चीज़ जो मिस कर गया, इसमें 18 इसेंशियल एमिनो एसिड्स होते हैं जो आपके हॉर्मोन्स को कंट्रोल करेंगे। अब आपके हॉर्मोन्स अगर कंट्रोल रहेंगे, आपका अगर सेंट्रल नर्वस सिस्टम कंट्रोल रहेगा तो सब कुछ बेस्ट रहेगा। ये आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को भी कंट्रोल करता है, ठीक करता है, उसको आइडियल बनाता है। न्यूट्रिशनल वैल्यू देख लीजिए आप कितनी है। हाई ब्लड प्रेशर है, खाइए आप Kadaknath. Kadaknath के लिए एक्सपर्ट्स यहाँ तक कहते हैं कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट का क्या काम होता है हमारी बॉडी में? देखो, कुछ लोग जो टोबैको लेते हैं, निकोटीन लेते हैं, तो उनके बॉडी में ऑक्सीडेंट बन जाते हैं। ऑक्सीडेंट से क्या होता है, कैंसर हो जाता है। तो अगर आप Kadaknath खाते हैं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, एप्पल में भी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, आपकी ग्रीन टी में भी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, तो ये उन ऑक्सीडेंट्स को बाहर निकालते हैं। उससे क्या होता है, जो प्रोबेबिलिटी है आपको कैंसर होने की वो कम हो जाती है।
ठीक है, आगे हम बात करते हैं। मैंने आपको बता दिया इसके प्रोटीन के बारे में, इसके अंडे काले नहीं होते। <laughs> ये काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा था कि इसके अंडे भी काले होते हैं, क्योंकि मैं खुद इसकी फ़ार्मिंग करता हूँ। अगर फ़ार्मिंग की बात करें तो आप महेंद्र सिंह धोनी को जानते ही होंगे। आप महेंद्र सिंह धोनी भी Kadaknath की फार्मिंग करते हैं और यहाँ तक जो हमारी इंडियन क्रिकेट टीम है उनको लंच में Kadaknath का ही चिकन दिया जाता है। इससे काफ़ी सारी डिजीज़ आपकी tuberculosis, हार्ट डिजीज़, ये सब ठीक हो जाती है। प्राइसिंग की अगर मैं आपसे बात करूँ तो प्राइसिंग का इसमें यह है कि इंडिया में देखिए आपको मिल जाएगा 900 से हज़ार रुपये किलो में, यानी कि 900 टू 1000 रुपीज़ पर केजी इंडिया में अवेलेबल है। मगर बाहर क्योंकि इसकी स्कैरसिटी है आउट ऑफ इंडिया, तो वहाँ पे इसकी प्राइसिंग बहुत ज़्यादा है। डॉलर्स में है थाउजेंड डॉलर्स में। तो आप सोचिए कितना बेनिफिशियल है हमारे लिए, इजीली अवेलेबल है इंडिया में। अगर आप भी ऑर्डर करना चाहते हैं, मैं भी फार्मिंग करता हूँ, आप मुझसे भी ऑर्डर कर सकते हैं। आप कमेंट कर दीजिएगा इस वीडियो के नीचे। अगर आप विद इन असम रहते हैं तो हम आपको कोशिश करेंगे अगर हम आपको होम डिलीवरी करवा पाएँ। तो ये सब इसके बेनिफिट्स हो गए हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, आई साइट के लिए बहुत अच्छा होता है, प्रोटीन है इसके अंदर, कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है तो आपको उसकी चिंता नहीं करनी। विटामिन ई है इसके अंदर, आयरन है, कैल्शियम है, अमीनो एसिड है, एनर्जी को आपकी बूस्ट करेगा, आपके हार्ट को हेल्दी रखेगा। ये वुमेन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। तो दोस्तों जान गए आप कितने बेनिफिट हैं इसके। अब जल्दी से एक लाइक दबा दीजिएगा नीचे, और एक लाल वाला बटन होगा सब्सक्राइब, वो भी कर दीजिएगा। इन फ्यूचर मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं आपको इसकी रेसिपी बताऊँ, इसे कैसे बनाया जाता है। ये बहुत टेस्टी होता है। आपका जो रेगुलर चिकन होता है ये उससे ज़्यादा टेस्टी होता है, और टेस्ट के साथ जब बेनिफिट मिल जाते हैं तो उसके तो फिर बात ही क्या है। दोस्तों मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप कमेंट करेंगे तो हमारी वन टू वन बात हो पाएगी। मैं जान पाऊँगा आप लोग क्या देखना चाहते हैं, मैं आप, आपको असम का क्या दिखाऊं, आप ऐसा क्या देखना चाहते हैं जो देख के आपको अच्छा लगेगा। तो ऐसी ही जानकारी के साथ और रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में। Thank you so much.